दोस्तों, इस वक्त की बेहद बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है, जहां पर दोस्तों रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की जीत के बाद आईपीएल 2020 के पॉइंट्स टेबल में हुआ बड़ा बदलाव, मुंबई इंडियंस को लगा बड़ा झटका, चेन्नई सुपर किंग्स भी हुई हैरान। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे यूट्यूब चैनल Cricket DekhoJi में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं आईपीएल 2020 का पंद्रहवां मुकाबला रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर और Rajasthan Royals के बीच खेला गया और दोस्तों इस मुकाबले को बेहतरीन तरीके से बैंगलोर की टीम ने जीत लिया और दोस्तों इतिहास भी रच दिया। दोस्तों, इस जीत के साथ ही आईपीएल 2020 के पॉइंट्स टेबल में अब बहुत बड़ा बदलाव हो चुका है। मुंबई इंडियंस को बहुत बड़ा झटका लग चुका है, चेन्नई सुपर किंग्स की टीम भी नाराज हुई है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको पूरी तरह से विस्तार से बताएंगे, लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आप भी बेंगलोर की जीत को लेकर खुश हो तो इस वीडियो को दिल से लाइक जरूर करें। दोस्तों, आज के इस वीडियो का लाइक टारगेट सिर्फ एक हजार लाइक का है, तो दोस्तों अभी के अभी इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और दोस्तों इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो चलिए दोस्तों, बिना वक्त गवाए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आईपीएल 2020 का पंद्रहवां मुकाबला रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर और Rajasthan Royals के बीच खेला गया। दोस्तों, यह मुकाबला अबू धाबी के शेख जायद स्टेडियम में खेला गया। दोस्तों, इस मुकाबले में Rajasthan Royals के कप्तान स्टीवन स्मिथ ने टॉस जीता और पहले बल्लेबाजी करने का फैसला लिया। दोस्तों, टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने उतरी Rajasthan Royals की टीम की शुरुआत काफी ज्यादा खराब रही। दोस्तों, राजस्थान टीम के सलामी बल्लेबाजों ने कुछ खास प्रदर्शन नहीं किया और जल्द ही पवेलियन लौट गए। दोस्तों, राजस्थान की टीम ने पहले छह ओवर के पावर प्ले में तीन विकेट के नुकसान पर अड़तीस रन बनाए, जिसमें दोस्तों सलामी बल्लेबाज और कप्तान स्टीवन स्मिथ पांच रन बनाकर आउट हो गए। तो वहीं पर दोस्तों जॉस बटलर बारह गेंदों में बाईस रन की पारी खेलकर पवेलियन लौट गए। उसके बाद दोस्तों नंबर तीन पर उतरे संजू सैमसन भी कुछ खास कमाल नहीं कर पाए। दोस्तों महज चार रन बनाकर वह संजू सैमसन चलते बने। उसके बाद दोस्तों राजस्थान की पारी लड़खड़ा गई, लेकिन दोस्तों क्रीज पर मौजूद महिपाल ने और रॉबिन उथप्पा ने पारी को संभाला। इन दो खिलाड़ियों ने इकतालीस रन की बेहतरीन साझेदारी की और दोस्तों रॉबिन उथप्पा ने सत्रह रन बनाकर आउट हो गए। उसके बाद दोस्तों महिपाल ने बहुत शानदार तरीके से बल्लेबाजी करते हुए उनचालीस गेंदों में तीन छक्कों की मदद से सैंतालीस रन बनाए और आउट हो गए। उसके बाद दोस्तों रियान पराग ने भी सोलह रन बनाए, तो वहीं पर दोस्तों राहुल तेवाटिया ने चौबीस रन बताए, तो दोस्तों यहां पर जोफ्रा आर्चर ने भी सोलह रन बनाए। इस तरह से दोस्तों राजस्थान की टीम ने बीस ओवर के पारी में छह विकेट के नुकसान पर एक सौ चौपन रन बनाए। दोस्तों एक सौ पचपन रनों के लक्ष्य का पीछा करने उतरी Rajasthan Royals के खिलाफ यहां पर रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम की शुरुआत काफी ज्यादा शानदार रही। दोस्तों हालांकि एरन फिंच जल्दी ही पवेलियन लौट गए, लेकिन दोस्तों सलामी बल्लेबाज देवदत्त पडिक्कल ने शानदार तरीके से बल्लेबाजी की। दोस्तों Rajasthan Royals के खिलाफ यहां पर रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम ने बेहतरीन तरीके से प्रदर्शन करते हुए छह ओवर के पावर प्ले में एक विकेट के नुकसान पर पचास रन बनाए। उसके बाद दोस्तों सलामी बल्लेबाज देवदत्त पडिक्कल ने बहुत ही शानदार तरीके से बल्लेबाजी करते हुए बेंगलोर की पारी को संभाला। देवदत्त पडिक्कल ने अपने पारी में पैंतालीस गेंदों में तिरसठ रन की बेहतरीन पारी खेलकर पवेलियन लौट गए। उसके बाद दोस्तों कप्तान विराट कोहली ने भी अपने बल्ले से दम दिखाना शुरू कर दिया। उन्होंने बेंगलोर की तरफ से तूफानी बल्लेबाजी करते हुए तिरपन गेंदों में दो छक्कों की मदद से बहत्तर रन की बेहतरीन पारी खेलकर नाबाद रहे। तो वहीं पर दोस्तों ए बी डिविलियर्स भी बारह रन बनाकर नाबाद रहे। इस तरह से दोस्तों बेंगलोर की टीम ने उन्नीस दशमलव एक ओवर में दो विकेट के नुकसान पर एक सौ अट्ठावन रन बनाए। दोस्तों Royal Challengers Bangalore की टीम ने इस मैच को आठ विकेट से जीत लिया और पॉइंट्स टेबल में दो अंक भी प्राप्त कर लिए। तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं Royal Challengers Bangalore की शानदार जीत के बाद आईपीएल 2020 के पॉइंट्स टेबल में कौन सा बड़ा बदलाव हुआ है, यहां पर मुंबई इंडियंस को कौन सा बड़ा झटका लगा है, चेन्नई सुपर किंग्स की टीम क्यों नाराज हुई है, तो चलिए पूरे विस्तार से जान लेते हैं। दरअसल दोस्तों आप सभी को बता दें कि आज के इस मुकाबले में Royal Challengers Bangalore की टीम ने शानदार तरीके से बल्लेबाजी करते हुए इस मुकाबले को जीत लिया और दोस्तों यहां पर पॉइंट्स टेबल में दो अंक प्राप्त कर लिए। दोस्तों आईपीएल 2020 के पॉइंट्स टेबल की बात करें तो पहले नंबर पर Royal Challengers Bangalore की टीम अब आ चुकी है। जी हां दोस्तों, Royal Challengers Bangalore की टीम ने आईपीएल 2020 में चार मुकाबले खेले हैं, जिसमें दोस्तों तीन मुकाबलों में उन्हें जीत हासिल हुई है, एक मुकाबले में उन्हें हार का सामना करना पड़ा है। दोस्तों पॉइंट्स की बात करें तो कुल उनके छह पॉइंट्स है और उनकी नेट रन रेट की बात करें तो माइनस जीरो पॉइंट पचानवे का उनका नेट रन रेट है। मतलब कि दोस्तों यहां पर आरसीबी की टीम के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी की बात है कि वह पॉइंट्स टेबल में नंबर एक के स्थान पर पहुंच चुकी है और तीन मुकाबले जीत चुकी है, एक मुकाबला हार चुकी है। ऐसे में आने वाले मुकाबलों में देखना होगा कि किस तरह से आरसीबी की टीम प्रदर्शन करती है। अब दोस्तों बात करते हैं आईपीएल 2020 के पॉइंट्स टेबल में नंबर दो टीम की। दोस्तों नंबर दो के स्थान पर है मुंबई इंडियंस की टीम। जी हां दोस्तों, मुंबई इंडियंस की टीम ने आईपीएल 2020 में अब तक कुल चार मुकाबले खेले हैं, जिसमें दो मुकाबलों में उन्हें जीत मिली है, दो मुकाबलों में उन्हें हार का सामना करना पड़ा है। दोस्तों उनके पॉइंट्स की बात करें तो कुल उनके चार पॉइंट्स है और दोस्तों उनकी नेट रन रेट की बात की जाए तो प्लस एक पॉइंट जीरो नौ का उनका नेट रन रेट है। मतलब कि दोस्तों यहां पर मुंबई इंडियंस की टीम अच्छा खासा प्रदर्शन कर रही है, लेकिन दोस्तों उससे बेहतरीन तो आरसीबी की टीम ने प्रदर्शन किया है। इस बार दोस्तों मुंबई इंडियंस की टीम अब फिलहाल में नंबर दो के स्थान पर है। ऐसे में देखने वाली बात होगी कि किस तरह से यहां पर कल के मुकाबले में मुंबई इंडियंस की टीम प्रदर्शन करती है। अब दोस्तों बात करते हैं दिल्ली कैपिटल्स की टीम की। दोस्तों यहां पर आप सभी को बता दें कि दिल्ली कैपिटल्स की टीम नंबर तीन के स्थान पर है। दोस्तों दिल्ली कैपिटल्स की टीम ने आईपीएल 2020 में तीन मुकाबले खेले हैं, जिसमें दो मुकाबलों में उन्हें जीत मिली है, एक मुकाबले में उन्हें हार का सामना करना पड़ा है। दोस्तों पॉइंट्स की बात करें तो कुल उनके चार पॉइंट्स है और दोस्तों उनके नेट रन रेट की बात करें तो प्लस जीरो पॉइंट चार सौ तिरासी का उनका नेट रन रेट है। मतलब कि दोस्तों यहां पर दिल्ली कैपिटल्स की टीम भी नंबर तीन के स्थान पर अब राज कर रही है, बेहतरीन तरीके से प्रदर्शन कर रही है। आज के मुकाबले में अगर दिल्ली कैपिटल्स की टीम जीत जाती है तो नंबर एक के स्थान पर पहुंच जाएगी। दोस्तों अब बात करते हैं नंबर चार टीम की। दोस्तों यहां पर आईपीएल 2020 के पॉइंट्स टेबल में नंबर चार के स्थान पर है दोस्तों कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम। जी हां दोस्तों, कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम ने अब तक आईपीएल में कुल तीन मुकाबले खेले हैं, जिसमें दो मुकाबलों में उन्हें फतेह हासिल हुई है, तो यहीं पर दोस्तों यहां पर एक मुकाबला वह हार चुकी है। दोस्तों उनकी पॉइंट्स की बात करें तो कुल उनके चार पॉइंट्स है और दोस्तों उनके नेट रन रेट की बात करें तो प्लस जीरो पॉइंट ग्यारह का उनका नेट रन रेट है। मतलब कि दोस्तों कोरबो लोरबो जितबो ने इस बार आईपीएल 2020 में अच्छा प्रदर्शन करते हुए टॉप फोर में तो अभी फिलहाल में चल रही है, लेकिन देखने वाली बात होगी कि आज के इस मुकाबले में मतलब कि दोस्तों किस तरह से आने वाले मुकाबलों में प्रदर्शन करती है। अब दोस्तों बात करते हैं यहां पर नंबर पांच टीम की। दोस्तों यहां पर आईपीएल 2020 के पॉइंट्स टेबल में नंबर पांच के स्थान पर है दोस्तों सनराइजर्स हैदराबाद की टीम। जी हां दोस्तों, सनराइजर्स हैदराबाद की टीम ने आईपीएल 2020 में चार मुकाबले खेले हैं, जिसमें दो मुकाबलों में उन्हें जीत मिली है, दो मुकाबलों में उन्हें हार का सामना करना पड़ा है। दोस्तों, उनके पॉइंट्स की बात करें तो कुल उनके चार पॉइंट्स है और दोस्तों, उनके नेट रन रेट की बात करें तो माइनस ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट का उनका नेट रन रेट है। मतलब कि दोस्तों, यहाँ पर सनराइजर्स हैदराबाद की टीम को अच्छा प्रदर्शन करना होगा, आने वाले सभी मुकाबलों में बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए मुकाबलों को जीतना होगा, तब जाकर ये टॉप फोर में वह क्वालिफाई कर पाएगी। अब दोस्तों बात करते हैं नंबर छह टीम की दोस्तों यहाँ पर आती है Rajasthan Royals की टीम। जी हाँ दोस्तों, Rajasthan Royals की टीम ने आईपीएल 2020 में चार मुकाबले खेले हैं, जिसमें दोस्तों उन्हें दो मुकाबलों में जीत मिली है, दो मुकाबलों में उन्हें हार का सामना करना पड़ा है। दोस्तों उनके पॉइंट्स की बात करें तो कुल उनके चार पॉइंट्स है और दोस्तों उनकी नेट रन रेट की बात करें तो माइनस जीरो पॉइंट इकतीस का उनका नेट रन रेट है। ऐसे में Rajasthan Royals की टीम आज के इस मुकाबले को हार कर पॉइंट्स टेबल में बहुत नीचे पहुंच गई है। ऐसे में आने वाले मुकाबलों में Rajasthan Royals की टीम को अच्छा प्रदर्शन करना होगा। अब दोस्तों बात करते हैं नंबर सात टीम की। दोस्तों यहाँ पर आती है किंग्स इलेवन पंजाब की टीम। जी हां दोस्तों, आईपीएल 2020 के पॉइंट्स टेबल में नंबर सात के स्थान पर किंग्स इलेवन पंजाब की टीम है। ऐसे में दोस्तों यहां पर आईपीएल 2020 में पंजाब की टीम ने चार मुकाबले खेले हैं, जिसमें एक मुकाबले में उन्हें जीत मिली है, तीन मुकाबले में उन्हें हार का सामना करना पड़ा है। दोस्तों पॉइंट्स की बात करें तो कुल उनके दो पॉइंट्स है और उनके नेट रन रेट की बात करें तो प्लस जीरो पॉइंट बावन का उनका नेट रन रेट है। ऐसे में दोस्तों अब बात करते हैं आईपीएल 2020 के पॉइंट्स टेबल में नंबर आठ की टीम की। दोस्तों यहां पर आती है चेन्नई सुपर किंग्स की टीम। जी हां दोस्तों, चेन्नई सुपर किंग्स की टीम आईपीएल 2020 के पॉइंट्स टेबल में नंबर आठ के स्थान पर मौजूद है। दोस्तों चेन्नई सुपर किंग्स ने अब तक कुल चार मुकाबले खेले हैं, जिसमें एक मुकाबले में उन्हें जीत हासिल हुई है, तीन मुकाबले में उन्हें हार का सामना करना पड़ा है। दोस्तों उनकी पॉइंट्स की बात करें तो कुल उनके दो पॉइंट्स है और उनके नेट रन रेट की बात करें तो माइनस जीरो पॉइंट इकहत्तर का उनका नेट रन रेट है। ऐसे में दोस्तों चेन्नई सुपर किंग्स की टीम को यह एक बहुत बड़ा झटका साबित हुआ है कि नंबर आठ के स्थान पर वह मौजूद है। ऐसे में दोस्तों अब बात करते हैं यहाँ पर मुंबई इंडियंस को कौन सा बड़ा झटका लगा है, तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं। दरअसल दोस्तों आप सभी को बता दें कि मुंबई इंडियंस की टीम पहले पॉइंट्स टेबल में नंबर एक के स्थान पर थी, लेकिन दोस्तों जैसे ही आरसीबी की टीम ने आज का इस मुकाबले को जीत लिया, वैसे ही मुंबई इंडियंस की टीम नीचे घसट गई और यहां पर नंबर दो के स्थान पर चली गई। ऐसे में अगर मुंबई इंडियंस की टीम अगले मुकाबले में जीत हासिल नहीं करती है तो ऐसे में और भी मुंबई इंडियंस की टीम नीचे आ सकती है और ऐसे में यह एक मुंबई इंडियंस के लिए बुरी खबर साबित हो सकती है। ऐसे में दोस्तों अब बात करते हैं चेन्नई सुपर किंग्स की टीम क्यों हैरान है, तो दोस्तों आप सभी को बता दें कि आईपीएल 2020 के पॉइंट्स टेबल में चेन्नई सुपर किंग्स की टीम सबसे आखिरी वाले पॉइंट्स टेबल में है, मतलब कि दोस्तों नंबर आठ के स्थान पर है। दोस्तों ऐसे में चेन्नई सुपर किंग्स ने तीन मुकाबले हारे हैं, जिसमें से दोस्तों एक मुकाबले में उन्हें जीत मिली है। चेन्नई सुपर किंग्स की टीम हर बार यहां पर अच्छा प्रदर्शन करने की कोशिश कर रही है, लेकिन उन्हें हार का सामना ही करना पड़ रहा है। ऐसे में देखने वाली बात होगी कि आने वाले इस मुकाबलों में किस तरह से यहां पर चेन्नई सुपर किंग्स की टीम प्रदर्शन करती है और किस तरह से यहां पर बेहतरीन प्रदर्शन करके पॉइंट्स टेबल में टॉप फोर में क्वालिफाई होती है नहीं, देखने वाली बात होगी। ऐसे में दोस्तों आप सभी से हमारा एक रोमांचक सवाल है कि आपकी फेवरेट टीम कौन सी है, आप किस टीम को सपोर्ट कर रहे हो, उसका जवाब हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दें। साथ ही में दोस्तों इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करें और दोस्तों आईपीएल से जुड़ी हर खबर पाने के लिए अभी हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe जरूर करें और दोस्तों उसके बाद घंटे वाले बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही।